भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत मंगलवार को बुलंदशहर पहुंचे। यहां राकेश टिकैत ने ज्ञानवापी मामले को लेकर बड़ा बयान दिया है। उन्होंने इशारों इशारों में कहा कि जिसका जो माल है उसे वापस कर देना चाहिए। राकेश टिकैत ने यह भी कहा कि पहाड़ से कोई भी पत्थर उठा लो, वही शिवलिंग है। यह हमारी आस्था का सवाल है। राकेश टिकैत ने कहा कि जल्द ही ट्रैक्टरों से हमारे संगठन के लोग बिजली, महंगाई और गन्ने के भुगतान सहित अन्य मांगों को लेकर प्रदेश की राजधानी लखनऊ जाकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलेंगे। कर्नाटक में हुए हमले को लेकर राकेश टिकैत ने कहा कि यह पहले से रची गई साजिश थी। जिन लोगों ने हमला किया उनके गृह मंत्री और मुख्यमंत्री के साथ फोटो हैं और ये वहां की पुलिस को बताया है। वहीं गाजियाबाद के मदनपुर में गांव में आयोजित एक सभा को संबोधित करते हुए राकेश टिकैत ने कहा कि ज्ञानवापी मस्जिद पर धर्म के नाम पर राजनीतिक मुद्दा बना दिया गया है। मस्जिद जिसकी है उनको सौंप देनी चाहिए। इसमें लंबी खींचतान से आपसी भेदभाव बढ़ेगा।
Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.